नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल jobs wale bhaiya में। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, मेरा सबसे पहला स्टेटमेंट आज का ये है कि वैसे लोग जो मेरी वीडियो देखते हैं और वीडियो अभी अपलोड भी नहीं हुई है, अभी एक मिनट भी नहीं बीता है और सीधा कमेंट लोग कर देते हैं जो कि फेक वीडियो है, आप इतनी वैकेंसियाँ कहाँ से लेके आते हो, घर से पैदा करते हो। तो भाई उन लोगों को मैंने क्या किया, ब्लॉक कर दिया है, ठीक है, और आगे भी मैं करता रहूँगा। एक तो मैं भाई आप लोग को एकदम जो जेन्युइन वैकेंसी होती है केवल वही बताता हूँ, और जो भी फेक है उसको मैं फेक कह के बताता हूँ कि भाई ये भरना नहीं है, अप्लाई नहीं करना है। और ऐसे में कुछ लोग, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फ्रेंड्स सभी लोग, कुछ लोग ऐसे हैं जो मतलब वीडियो भी नहीं देखते हैं और सीधा कमेंट कर देते हैं फेक है। और मैं अगर गलती से जवाब दे दूँ कि नहीं भाई सही है देख लो, तो लिखेंगे क्या कि भाई कोरोना में आप अपने घर से नौकरी लेके आ रहे हो क्या? हद हाल है यार। एक तो सही काम करो, भतेरे चैनल पड़े हुए मिलियन सब्सक्राइबर वाले, एक भी सही वैकेंसी नहीं बता रहे हैं वो लोग, और जो बता रहा है उसको ये लोग हैं कि देखिए बताइए डीमोटिवाइज करते रहते हैं कि भाई। लेकिन अभी मैं क्या कर रहा हूँ भाई कि जो भी ऐसा करेगा मैं उसको सीधा ब्लॉक कर दूंगा। उनको मैं चाहता ही नहीं हूँ कि मेरे चैनल देखें, कोई मुझे शौक नहीं है कि ऐसे लोगों को मैं अपना चैनल दिखाता रहूँ, उससे मुझे बहुत फ़ायदा होगा। जिन लोगों को भरोसा है वो लोग देखें भाई। मैं एकदम जो भी वीडियोज़ डालता हूँ एकदम हंड्रेड परसेंट जेन्युइन होता है, जो जानकारी देता हूँ बिल्कुल अपने हिसाब से कोशिश करता हूँ दोस्तों कि एकदम सही आप लोग को जानकारी प्रोवाइड कराता रहूँ। अगर थोड़ी बहुत गलती होती है तो उसके लिए मैं कितनी बार बोल चुका हूँ कि उसके लिए छोटा भाई समझ के माफ़ कर दीजिएगा, लेकिन ऐसी कोशिश मेरी रहती है कि गलती ना हो। आज बात करेंगे जिस वैकेंसी के बारे में फ्रेंड्स, वो है आईआईटी। अब कुछ लोग को ये भी नहीं पता है, इतने मतलब क्या कहूँ मैं, मतलब पता नहीं है कि भाई भारत सरकार की वैकेंसी में कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्या उसमें आरक्षण स्टेट का होता है नहीं होता है। वीडियो देखा करिए पूरी पूरी सारी जानकारी धीरे धीरे आप लोग को मिल जाएगी। कोई भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वैकेंसी होती है, ठीक है फ्रेंड्स, भारत सरकार की वैकेंसी, तो उसमें किसी भी स्टेट के लोग अप्लाई कर सकते हैं। ये उसमें निर्धारित नहीं होता है कि आप इसी स्टेट वाले केवल अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो आ, लेकिन कभी-कभी ये होता है कि फ्रेंड्स क्षेत्रीय लैंग्वेज या फिर क्षेत्रीय नॉलेज आपको होगा तो उसमें प्रेफरेंस मिल जाता है, लेकिन अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे में फ्रेंड्स आज जो वैकेंसी निकल के आई है वो आई है आईआईटी, यानी कि Indian institute of technology. IIT का नाम तो भाई पता ही होगा सब किसी को। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि अब जहाँ की निकली है वहीं के लोग अप्लाई करेंगे, कोई भी आप आवेदन कर सकते हैं, ऑल ओवर इंडिया एलिजिबल है ये। और यहाँ पे देखिए पोस्ट तो बहुत सारी है, शुरू में स्पष्ट कर देते हैं कि बाद में आप लोग ये ना कहें कि भाई आपने बात पहले नहीं बताया। तो पोस्ट इसमें बहुत सारी है, मैक्सिमम पोस्ट है फ्रेंड्स एक्सपीरियंस वाली, अधिक एक्सपीरियंस वाली, कम एक्सपीरियंस तो चलता है, अधिक एक्सपीरियंस वाली। तो ये जो pdf अभी मैं बताने वाला हूँ उसमें जिनका एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा वो लोग खुद से अपना देख लीजिएगा। मैं अभी पोस्ट का नाम बता दूंगा, लगातार देख लेंगे। और जिनका एक्सपीरियंस फ्रेंड्स एक साल चाहिए, ठीक है, एक काफ़ी शानदार पोस्ट है असिस्टेंट का, ठीक है, और केवल उसमें ग्रेजुएशन मांगा गया है, बेहतरीन पोस्ट है। आप लोग को अभी pdf दिखाएंगे और कोई भी नॉर्मल ग्रेजुएट है किसी भी सब्जेक्ट से तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने पीजी किया हुआ है, पोस्ट ग्रेजुएट, तो वहाँ पे आपको एक्सपीरियंस भी नहीं देना पड़ेगा, यानी कि बिल्कुल कोई एक्सपीरियंस नहीं है उसी पोस्ट के लिए। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं।
और फ़ी की बात कर लें फ्रेंड्स, यहाँ पे महिला अभ्यर्थी के लिए एक भी पैसा नहीं लगेगा। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब यानी कि एस सी एस टी के लिए एक भी पैसा नहीं लगेगा। और बाकी जो है कैंडिडेट जनरल और ओबीसी उनके लिए सौ रुपये लगेंगे। और सौ रुपये आपको कैसे करना है वो मैं आपको बता दूंगा कि कहाँ से। एस बी आई का कलेक्ट का वेबसाइट होता है, बहुत लोग को नहीं पता है, लेकिन अब वीडियो नहीं देखेंगे पहले ही कमेंट कर देंगे, डीमोटिवाइज कर देते हैं मुझे भी, तो मज़ा नहीं आता है वीडियो बनाने में। अच्छी लगती है हमारी वीडियो, लाइक करिए फ्रेंड, शेयर करिए, पहली बार है तो सब्सक्राइब करिए। और बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है, ऐसा नहीं है बहुत सारे लोगों ने सब्सक्राइब किया है, वो जानते हैं कि मैं गलत नहीं बनाता हूँ। तो चलिए सीधा देखते हैं pdf पे और क्या कुछ आया है वो आपको बताते हैं, कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो आपका जो वेबसाइट है यहाँ पे आपके सामने खुला हुआ है, ये Indian institute of technology mandi, यानी कि ये हिमाचल प्रदेश में है फ्रेंड्स। सबसे पहली बात जो Indian institute of जो मंडी है हिमाचल प्रदेश में, यानी कि अगर आपकी नौकरी होती है तो आपको हिमाचल प्रदेश में जाके iit mandi में काम करना पड़ेगा, ठीक है। अभी देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जो पोस्ट वगैरह यहाँ पे देख लीजिए, technical officer, sport officer, junior technical superintendent, junior superintendent, junior superintendent, junior engineer, junior laboratory and junior assistant. तो ठीक है, आठ पदों के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। और यहाँ पे देखिए बारह जो पोस्ट है, नहीं लास्ट वाली पोस्ट बारह जूनियर असिस्टेंट, तो ये पोस्ट है फ्रेंड जिसको एक नॉर्मल ग्रेजुएट जो भी हैं वो आवेदन कर पाएंगे अगर उनके पास एक साल का एक्सपीरियंस है किसी भी फील्ड में तो ठीक है। लेकिन जो पीजी हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, वो बिल्कुल ऐसे ही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो वेतन लेवल आपको मिल जाएगा वो लेवल थ्री का पेमेंट है। लेवल थ्री में आपको यानी कि इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ तक आपका पेमेंट जाएगा। स्टार्टिंग आपकी हो जाएगी छब्बीस हज़ार के आसपास से, ठीक है। तो अभी आपका बात करते हैं कि इसका जो डेट है वो पहले देख लेते हैं कब से कब तक है। तो आप लोग को बता दें कि ये पाँच मई से स्टार्ट हो चुका है और इसका अंतिम डेट फ्रेंड्स चार जून तक है, ठीक है। बिल्कुल अच्छे से समझ लीजिएगा, आवेदन करना होगा कर लीजिएगा, क्योंकि जो हमारे चैनल पर वैकेंसी बताई जाएगी फ्रेंड्स इसका तो गारंटी है कि कभी भी वो गलत मैं नहीं बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पे जो ये अभी जो ऊपर वाला जो भी वैकेंसी डिटेल है उसको मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, लेकिन जो भी नॉर्मल ग्रेजुएट्स हैं, बीटेक होल्डर हैं, डिप्लोमा होल्डर हैं, वो लोग ज़रूर अपना pdf डाउनलोड कर लीजिएगा। सीधा डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया हुआ है pdf का, और साथ में कहाँ से अप्लाई करना है वो भी मैंने लिंक डाल दिया हुआ है। सीधा जो लास्ट पोस्ट है पोस्ट है वो आपको दिखा देते हैं कि यहाँ पे क्या क्वालिफिकेशन बताया गया है, नहीं तो आप लोग को दिक्कत हो जाएगा थोड़ा। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो बताया गया, मैंने जो बारह पोस्ट के लिए बताया है, ग्रुप सी की वैकेंसी है जूनियर असिस्टेंट की, तो बैचलर डिग्री होना चाहिए, मतलब कि ग्रेजुएशन आपका किसी भी सब्जेक्ट से पचपन प्रतिशत मार्क्स अगर आपका है और साथ में आपको कंप्यूटर नॉलेज है तो वो तो होता ही है आजकल सभी को, और आपके पास एक साल का रेलिवेंट एक्सपीरियंस है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में पचपन प्रतिशत मार्क्स हैं और कंप्यूटर का नॉलेज है तो आप लोग आराम से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। डिज़ायरेबल का मतलब होता है फ्रेंड्स ऐच्छिक, यानी कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस इन हैंडलिंग ये सब है तो आप अच्छी बात है कि अप्लाई करें, लेकिन डिज़ायरेबल का मतलब ये कभी मत समझ लीजिएगा कि वो होना ही चाहिए आपको। ये कंडीशन था फ्रेंड्स, पैसा मैंने बता दिया, वेबसाइट मैंने आपको बता दिया। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो सौ रुपये का जो पेमेंट है आपको कहाँ जाके करना है, एस बी आई कलेक्ट में, ठीक है। एस बी आई का जो ये ऑनलाइन एस बी आई कलेक्ट है, इसमें आप जाके जब प्रोसीड करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे तो एक वेबसाइट खुलेगी, उसमें आपको जाके सिलेक्ट कर लेना है हिमाचल प्रदेश, ठीक है। यहाँ से नेक्स्ट करेंगे तो स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा और बाकी आप लोग कर लीजिएगा, नहीं तो इतना ही बताने में आप लोग का पूरा वीडियो खत-, ख़त्म हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई कि वहाँ से आपको इस वेबसाइट पे online S B I dot com पे जाके आपको पेमेंट कर लेना है। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम आती है तो मेरे से कॉन्टैक्ट करिएगा, मैं बता दूंगा, ठीक है। नहीं तो फ्रेंड्स पूरी इतनी लंबी वीडियो हो जाती है कि आप लोग देखते भी नहीं हैं। चलिए अब देखते हैं फ्रेंड्स कि आगे क्या करना है। जैसे कि अब आपको इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना है, कहाँ से करें, ठीक है। बाकी सब तो सब समझ में आ ही गया होगा आप लोगों का, पेमेंट वगैरह बता दिया मैंने। सिलेक्शन इसका एग्जामिनेशन बेस पे होगा, आपका एग्जाम होगा इसका। देखिए अब यहाँ पे आपको करना है कि इसका जो ऑनलाइन स्टार्ट यहाँ से होगा, तो यहाँ पे आप अपना नाम डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, यहाँ पे ईमेल आईडी डालेंगे और यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे। और आप जब यहाँ पे जैसे ही रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो आपका ये रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद एक मैसेज आएगा ये वाला कि आपका जो पासवर्ड है वो आपके ईमेल पे भेज दिया गया है। तो जब आप अपना ईमेल चेक करेंगे फ्रेंड्स तो होगा क्या कि आपके ईमेल पे एक पासवर्ड आया हुआ होगा और उस पासवर्ड को आपको यहाँ पे देखिए लॉगिन पेज पे जाना है, वांट्स टू लॉगिन यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक लॉगिन पेज ओपन होगा और यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड दबाएंगे तो फ्रेंड्स वो पेज खुल जाएगा, ठीक है। खुलने के बाद फ्रेंड्स आपको वहाँ पे सारे स्टेप्स जो भी हैं वो फॉलो करके अपना फॉर्म फिलअप कर लेना है, ठीक है। इतने स्टेप्स हैं, देखिए पर्सनल डिटेल डालना है, पेमेंट डिटेल यानी कि जो आपने ऑनलाइन पेमेंट पहले ये कर लेना है सौ रुपये का, वो यहाँ डिटेल डालना है, क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ डालिएगा, उसके बाद एक्सपीरियंस डिटेल है, उसके बाद रेफरेंस, रेफरेंस में फ्रेंड्स आप किसी भी जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं उनका नाम डाल सकते हैं, डिपार्टमेंट डाल सकते हैं कि भाई हमको इनके थ्रू पता चला है ये, ठीक है। लास्ट में आपको कुछ अदर डिटेल्स हैं और लास्ट में आपको फाइनल सबमिट कर देना है, ठीक है। पूरा डिटेल आपके सामने ऐसे इतना आएगा, नाम, आपका पापा का नाम, मम्मी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं आप लोग देख सकते हैं, इतनी सारी डिटेल्स आपके सामने खुल के आएंगी और उसके बाद आपका फॉर्म हो जाएगा सबमिट, ठीक है। और कुछ करना नहीं है इसमें। तो मुझे पता है कि फ्रेंड्स ऐसे बहुत लोगों को समझ में नहीं आया होगा कि बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो बिल्कुल उनको पूरे अच्छी तरह से अगर स्टेप बाय स्टेप वीडियो बना के नहीं बताई जाए तो उनको समझ में नहीं आता है। लेकिन अगर आप लोग का यहाँ पे व्यूज़ अच्छा रहा फ्रेंड्स, लाइक कमेंट अच्छा रहा तो कोई बड़ी बात नहीं है, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका फॉर्म भर के आप लोग को दिखा सकता हूँ। अगर ज़्यादा सपोर्ट नहीं रहेगा तो फ्रेंड्स मज़ा नहीं आता है ना काम करने में, किसी के साथ भी होगा ऐसा, ठीक है। तो वैकेंसी हमारी जो भी होगी हमारे चैनल पे वो जेन्युइन होगी, गारंटी है इस चीज़ की, और चैलेंज है आप लोगों को कि अगर हमारे चैनल पे एक भी फेक वैकेंसी जिन्हों कोई भी खोज के निकाल देते हैं, ठीक है। फेक वैकेंसी कहने का मतलब है जहाँ पे आपके पैसे ठगे गए हों और आप उसको प्रूफ कर पाएँ कि भाई ये फेक है, ठीक है, क्योंकि मैंने अभी तक डाली ही नहीं है एक भी फेक वैकेंसी, ठीक है। इंतज़ार करिए फ्रेंड्स हमारे किसी नए वीडियो का, किसी नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।